हेलो बच्चों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel navodaya tricks gurooji पर। आज हम पढ़ने वाले हैं Navodaya intrance exam 2023 की प्रिपरेशन के लिए, जो हम लोग आपको अरिहंत बुक और अग्रवाल एग्जाम कार्ड की बुक, जो कि नवोदय की बेस्ट बुक कही जाती है, का फुल सॉल्यूशन करवा रहे हैं। उसी में हम पढ़ रहे हैं आपका जो मैथ का LCM HCF से संबंधित चैप्टर है उसे पढ़ रहे हैं। अगर इससे पिछला पार्ट आपने नहीं देखे हैं तो आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर पहले उस पार्ट को देखिएगा, तो आपको ये वाला जो पार्ट है ये बेहतर समझ में आने लगेगा और अच्छी तरह से समझ में आने लगेगा, क्योंकि मैंने उसमें आपको सारी ही डिटेल बता दी है कि आपका LCM क्या होता है, HCF क्या होता है, LCM को किस तरह से निकाला जाता है, HCF को किस तरह से निकाला जाता है, LCM को हम क्या कहते हैं। जैसे LCM क्या होती है, वह छोटी से छोटी संख्या जो दी गई संख्या को पूरी तरह से विभाजित कर दे, वह क्या होती है, LCM कहलाती है आपकी। और जो HCF होता है वो क्या होता है, आपकी वह छोटी से छोटी संख्या जो क्या कर, वह बड़ी से बड़ी संख्या जो आपकी दी गई संख्या को पूर्णतः विभाजित कर दे, वह क्या कहलाती है, आपकी HCF कहलाती है, महत्तम समावर्त कहलाती है। उससे जितने भी टाइप के क्वेश्चन बनते हैं मैंने आपको पिछले वीडियो में सारे ही बता दी हूँ। तो चलिए देखते हैं आज का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन। आज का हमारा जो फर्स्ट क्वेश्चन है मैंने आपको ये होमवर्क के लिए दी थी। अगर आपको इसका आंसर पता हो तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं, और आपने कमेंट किया हो तो इसका राइट आंसर क्या होगा आप मुझे ऐसे भी बता सकते हैं। तो देखिए क्या क्वेश्चन दिया गया है कि तीन संख्याएं 1 2 3 के अनुपात में है तथा इसका महत्तम समावर्त 12 है, तो संख्याएं बताना है आपको। आपको बोला गया है कि जो संख्याएं दी है 1 2 3 के अनुपात में दी है और इनका महत्तम समावर्त आपको कितना दिया गया है, 12 दिया गया है। तो देखिए संख्याएं कौन कौन सी हमारी, 1 है, 2 है और 3 है। हमको इनका जो महत्तम समावर्त दिया है कितना दिया हुआ है, तो 12 दिया हुआ है। तो देखिए आप 12 का इसमें गुणा कीजिए तो 12 एकम 12 हो गया, फिर दूसरी वाली में कर लेते तो कितना हो गया, 12 दूनी 24 हो गया, फिर तीसरी वाली में कर लेते हैं तो 12 तिया 36 हो गया। अब हम क्या करते हैं, देखिए ये संख्या तो हमें डायरेक्ट निकल कर आ रही है, ऑप्शन नंबर जो सी हो जाएगा ये हमारा राइट आंसर हो जाएगा। पर आपको पता होना चाहिए कि बारह ही HCF क्यों आया। तो देखिए HCF निकालने के लिए क्या करते हैं, हम इन सभी संख्याओं को अलग अलग लिख लेते हैं, हमारा आंसर सही आया है या नहीं हम इसे चेक कर सकते हैं। तो देखिए अगर हम 12 का HCF निकालते हैं तो वो कितना निकल आएगा, ये निकाल कर देखना पड़ेगा। 24 का निकालते हैं तो बाहर कितना आएगा, 12 आता है या नहीं आता है, तो हमारे इससे पता चल जाएगा कि हमारा राइट आंसर आया है। तो देखिए 2 से कितनी बार चला गया, 6 बार चला गया, फिर 2 से देते हैं तो 3 बार, फिर 3 से देते हैं तो 1 बार, यहाँ पर भी 2 से देते हैं तो 12 बार चला जाएगा, फिर 2 से 6 बार, फिर 2 से अगर आप देते हैं तो 3 बार चला गया, 3 से देते तो 1 बार चला गया, फिर 2 से देते हैं तो 18 बार, फिर दो से नौ बार, फिर तीन से देते तो तीन बार और तीन से एक बार। तो देखिए मैंने आपको बताई थी कि अगर आपको एच सी एफ निकालना हो तो आपको क्या करना पड़ता है, जो इन तीनों ही वाले बॉक्स है इसमें आपको कॉमन संख्या दिखती है, वही क्या निकल कर आता है, हमारा एच सी एफ निकल कर आता है, हम मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो देखिए यहाँ पर भी दो है, यहाँ पर भी दो है, यहाँ पर भी दो है, तो हमारी एक बार तो दो निकल ही आया। फिर देखिए यहाँ पर भी दो है, यहाँ पर भी दो है, यहाँ पर भी दो है, तो दो निकल कर आ गया। फिर देखिए यहाँ तीन है, यहाँ पर भी तीन है और यहाँ पर भी तीन है, मतलब एक एक बार है। देखिए यहाँ पर तीन एक ही बार है तो हमें एक ही बार लिखना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पर दो बार है तो हमें क्या करना है, इससे कोई मतलब नहीं। एक बार है आपका, एक बार है तो एक बार है यहाँ पर, तो ये हम क्या ले लेते हैं, तीन हमारा निकल कर आ जाएगा। देखिए आप क्या हो जाएगा यहाँ पर, आप इसका दो का मल्टीप्लाई दो में कर दे तो चार हो जाता है, चार का मल्टीप्लाई कर देते तो बारह आ जाता। तो देखिए वह संख्या क्या थी, बारह, चौबीस और छत्तीस थी, जिसका एच सी एफ कितना निकल कर आ गया आपका, बारह आ गया। अपना क्या आ गया, राइट आंसर आ गया, ऑप्शन नंबर जो सी हो जाएगा। ये तो मैंने आपको निकाल कर बताई हूँ कि हमारा एच सी एफ कैसे बारह आया, वह संख्या क्या क्या थी, तो बारह, चौबीस और छत्तीस थी, उनका एच सी एफ आपका बारह आ गया। तो चलिए बढ़ते हमारे अगले क्वेश्चन की ओर। देखिए ये रहा आपकी स्क्रीन पर अगला क्वेश्चन, ये रहा आपकी स्क्रीन पर अगला क्वेश्चन। इससे भी हम निकाल लेते हैं। तो इसमें हमको क्या दिया गया है, महत्तम समावर्त निकालना। तो 105, 165, 285 और 1365 का आपको क्या बताना है, इसमें महत्तम समावर्त कितना होगा। तो महत्तम समावर्त निकालने के लिए क्या करना पड़ता है बेटा, आपको सभी को अलग अलग लिख लेना पड़ता है और उनमें जो संख्या कॉमन रहती है वही क्या होती है, हमारी एच सी एफ होती है। तो देखिए यहाँ पर दो सौ पचासी, तो दो सौ पचासी हो गया। फिर क्या दिया आपको तेरह सौ पैंसठ, तो यहाँ पर तेरह सौ पैंसठ लिख लेते हैं। अब देखिए यहाँ पर तो मैंने आपको बताई थी कि अगर ये तो दो से डिवाइड नहीं होगा तो तीन से जो डिवाइड होने का रूल्स क्या होता है, अगर हमारी इन संख्याओं का योग जो होता है तीन से डिवाइड हो जाता है तो वह संख्या क्या होती है, हमारी तीन से पूर्णतः विभाजित हो जाती है। तो देखिए पाँच और एक छः हो गया, मतलब छः तीन से डिवाइड हो जाता है तो यहाँ पर तीन से यह डिवाइड हो जाएगा। तीन तरह का नौ हो गया, फिर यहाँ पर पंद्रह हो जाएगा, तीन पचे पंद्रह, फिर पाँच से करें तो पाँच से सात बार चला गया आपका, सात से कितनी बार चला गया, एक बार चला गया। फिर क्या करते हैं हम, देखिए यहाँ पर कितना हो जाएगा, पाँच से डायरेक्ट जाएगा क्योंकि यहाँ पर तीन से नहीं होगा, ये सात, सात और पाँच बारह तो चला जाएगा, तो यहाँ पर हम कर सकते हैं। इसीलिए मैंने आपको तीन से डिविजिबिलिटी का जो रूल्स होता है वह बताई हूँ। तो देखिए यहाँ पर एक सौ पैंसठ है, तीन से देते हैं तीन पच्चे पंद्रह हो गया, फिर यहाँ पर भी तीन पच्चे पंद्रह हो जाएगा, पाँच से देते हैं तो ग्यारह से हो जाएगा, फिर ग्यारह से एक बार चला जाएगा आपका। अब देखिए यहाँ पर भी तीन से चला जाएगा, कितना हो गया, आठ और दो दस और पाँच पंद्रह, पंद्रह में तीन से भाग चला जाता है। तो देखिए तीन नाम सत्ताईस हो गया, तीन पचे पंद्रह हो गया, फिर पाँच से दीजिए, पाँच एकम पाँच बार, पाँच नाम पैंतालीस, फिर क्या आ गया आपका उन्नीस आ गया, यहाँ पर एक आ गया। फिर यहाँ पर देखिए तो कितना हो जा रहा है, छः पाँच ग्यारह, ग्यारह और तीन चौदह और एक पंद्रह, इसमें भी तीन का आपका चला जाएगा। तीन चुकू बारह होता है, तीन पचे पंद्रह और तीन पचे पंद्रह। इस प्रकार से आपको सारी ही संख्या क्या क्या निकाल लेना है, एच सी एफ निकाल लेना है।
अब देखिए पाँच दूनी दस और चार चौदह, मतलब आप तीन से नहीं जाएगा, डायरेक्ट पाँच से देना पड़, पन्ना पैंतालीस होता और एक आ गया। फिर तेरह से आप देते तेरह सती इक्यानवे आ गया, फिर सात से दिए तो आपका एक निकल कर आ गया। तो देखिए अब इसी सभी संख्या में क्या क्या कॉमन नजर आ रहा है आपको, तीन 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 और तीन। यहाँ पर क्या आ गया हमारा, ऊपर तो तीन निकल कर आ गया। अब देखिए यहाँ पर पाँच है, यहाँ पर पाँच है, यहाँ पर भी और यहाँ पर भी, तो यहाँ से हमारा कितना निकल जाएगा, पाँच निकल जाएगा। अब देखिए यहाँ पर सात है पर यहाँ पर नहीं है, यहाँ पर नहीं है, यहाँ पर ग्यारह यहाँ पर है पर इन सब में नहीं है। तो अब हमारा क्या निकल कर आ गया ये, तो देखिए अब क्या है, हम इसका गुणा कर लेंगे तो क्या हो जाएगा हमारा पंद्रह हो जाएगा। तो पंद्रह क्या निकल गया आपका राइट आंसर आ गया। पंद्रह ही हमारा क्या निकल कर आया आपका महत्तम समावर्तक या HCF निकल कर आ गया, जो कि आपको ऑप्शन नंबर डी में दिया गया। तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा बेटा आपका राइट आंसर। अब ये रहा आपकी स्क्रीन पर अगला क्वेश्चन, देखिए क्या बोला गया। अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा हो तो हमारे वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल navodaya tricks gurooji को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन की बटन दबाना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि ऐसे ही वीडियो आपको क्या मिलते रहे, आसानी से मिलते रहे। तो चलिए, और आप अगर अपनी प्रिपरेशन 2023 की जो प्रिपरेशन है इसको जारी रखना चाहते हैं तो आप हमारे यूट्यूब चैनल के साथ ज़रूर जुड़े रहिए, क्योंकि अगर आप हंड्रेड ऑफ हंड्रेड लाना चाहते हैं तो इस तरह के जो क्वेश्चन हैं आपको सॉल्व करते आने चाहिए। तो देखिए यहाँ पर क्या दिया गया है कि दो संख्या पाँच और छः के अनुपात में यदि इनका महत्तम समावर्तक चार है तो इनका लघुत्तम समावर्त क्या होगा। देखिए क्या बोला गया है कि दो संख्या पाँच और छः के अनुपात में यदि इनका महत्तम समावर्तक चार है तो इनका लघुत्तम समावर्त क्या होगा। तो देखिए अगर आपको किसी भी प्रकार से ऐसी दो संख्या दी रहती है और आपको बोल देते हैं कि इनका जो महत्तम समावर्तक है वो कितना दिया हुआ है, तो चार दिया हो, तो आपको क्या करना बेटा, इसमें चार का इसमें भी मल्टीप्लाई कर देना और चार का इसमें भी मल्टीप्लाई कर देना। देखिए चार का गुणा अगर आप पाँच में करते हैं तो कितना हो जाता है, बीस हो जाता है, और चार का गुणा अगर छः में करते हैं तो कितना हो जाता है हमारा, चौबीस हो जाता है। बस यही जो संख्या आई ना, इसका क्या बताना है आपको, लघुत्तम समावर्त कितना होगा यही आपको बताना है। तो बीस और चौबीस का जो आपको लघुत्तम समावर्त है वो निकालना है। तो देखिए लघुत्तम समावर्त निकालने के लिए हम क्या करते हैं, इन दोनों संख्या को एक तरह से लिख लेते हैं। अगर हमें HCF निकालना होता है हमें इनका अलग अलग लिखना पड़ता है। तो देखिए अब हम क्या करते हैं, दो से डिवाइड कर देते हैं। दो से कितनी बार गया, दस बार, फिर दो से ये बारह बार चला गया आपका, फिर दो से देते हैं तो पाँच बार, फिर दो से छः बार चला गया, फिर दो से दीजिए आप पाँच, तीन बार, फिर पाँच से दे देंगे तो एक बार, फिर बचा आपका तीन, फिर तीन से दे देंगे तो ये और एक ये हो गया। अब हम क्या कर लेंगे, इनका सबका मल्टीप्लाई कर लेंगे। तो देखिए क्या दिया हुआ है आपको, दो दिया हुआ है, फिर दो दिया हुआ है, फिर उसके बाद भी दो दिया, मतलब दो तीन बार लिखा हुआ, फिर पाँच लिखा है आपका और फिर तीन लिखा हुआ है यहाँ पर। अब हम कर लेते हैं इनका सभी का मल्टीप्लाई, तो इससे निकल कर क्या आ जाएगा, हमारा राइट आंसर आ जाएगा। देखिए दो का मल्टीप्लाई दो में करेंगे तो चार हो गया, चार का मल्टीप्लाई दो में कर देते हैं तो कितना हो जाता है आठ, आठ का मल्टीप्लाई पाँच में कर देते हैं तो चालीस होता है, और चालीस का अगर आप तीन में गुणा करते हैं तो देखिए आप ऐसे इस तरह से इंटू ना करते बैठे रहिएगा कि शून्य हो गया फिर यहाँ पर बारह हो गया। देखिए इसमें क्या करना है, चार का गुणा डायरेक्ट बारह में, ये चार का गुणा तीन में कर देते तो बारह हो जाता है और एक जीरो लगा दीजिए आपका, ये क्या निकल कर आ गया आपका राइट आंसर निकल कर आ गया। देखिए कितना आसान है, बिल्कुल आसान तरीके से मैं आपको सारे ही क्वेश्चन सॉल्व करवा रही हूँ ताकि आपको भी कोई दिक्कत नहीं हो। बस आपका क्या होना चाहिए, कैलकुलेशन थोड़ा सा फास्ट होना चाहिए। चलिए बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की ओर। ये रहा आपकी स्क्रीन पर अगला क्वेश्चन। इसमें क्या क्या बोला गया आपको कि आठ, नौ, बारह, पंद्रह, बीस, पच्चीस का लघुत्तम समावर्त कितना होगा। तो लघुत्तम समावर्त जैसे शब्द आ जाए बेटा आपको क्या करना है, सभी संख्याओं को एक साथ लिख लें। अगर HCF आ जाए तो आपको अलग अलग करके निकालना है और इसमें से जो कॉमन रहता है वो हमारा राइट आंसर हो जाता है। तो देखिए यहाँ पर नौ दिया हुआ है आपको, बारह दिया हुआ है, पंद्रह दिया हुआ है, बीस दिया हुआ है और पच्चीस दिया हुआ। आपको इसका क्या बताना है, लघुत्तम समावर्त बताना है। तो हम क्या करते हैं, इसका लघुत्तम समावर्त निकालें। देखिए दो से डिवाइड करते हैं, सबसे पहले दो से छः बार ये चला जाएगा, पंद्रह आपका वैसा की वैसा रहेगा, बीस को दो से डिवाइड करते हैं तो दस आ जाता है और पच्चीस आपका वैसे ही रहेगा। फिर क्या करते हैं, दो से करते हैं तो देखिए दो से ये तीन बार चला गया, ये पंद्रह बार तो ऐसे ही रहेगा, ये दो से पाँच बार चला गया, ये पच्चीस अपना वैसा की वैसे ही रहेगा। अब क्या करते हैं, हम इसे तीन से डिवाइड कर लेते हैं। तो देखिए तीन से करते हैं अगर तो ये तीन बार, ये एक बार चला गया, तीन पच्चे पंद्रह होता है, पाँच ऐसे ही रहेगा आपका, यहाँ पर पच्चीस ऐसे ही रहेगा। अब क्या करते हैं, फिर तीन से चला जाएगा, तीन से एक बार चला गया, ये एक जो आ जाता है ना, इसको आपको लिखने की कोई ज़रूरत नहीं, आप नहीं भी लिखते हैं तो चलता है। यहाँ पर पाँच बचा आपका और क्या बचा, पच्चीस बचा। देखिए पाँच से लगा दीजिए आप भाग तो क्या आ जाएगा, एक आ जाएगा, एक आ जाएगा और अभी आपका पच्चाम पच्चीस। फिर पाँच से दे देंगे तो क्या आ जाएंगे, सभी एक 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 आ जाएंगे। आप क्या कर लेंगे, हम इनका सभी का मल्टीप्लाई कर लेंगे। आपको लघुत्तम समावर्त बताना था तो इन सभी का मल्टीप्लाई कर लेंगे तो हमारा क्या निकल कर आ जाएगा बेटा, राइट आंसर आ जाएगा। तो देखिए दो दिया हुआ है आपको दो बार, तो ये हमने दो बार लिख लिए। फिर तीन भी आपको दो बार दिया हुआ तो तीन भी हमने दो बार लिख लिए। पाँच भी आपका कितनी बार है, तो दो बार है, तो देखिए हमने ये दो बार लिख लिया। अब हम क्या कर देते हैं, इनका मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो देखिए अगर हम दो का गुणा दो में करते हैं चार हो गया, चार का गुणा अगर हम तीन में कर देते हैं तो कितना हो गया, बारह हो गया। बारह का गुणा अगर आप कितने में कर देते हो, पाँच में, तो बारह पंजे साठ हो गया, साठ यहाँ पर हो गया और यहाँ पर इन दोनों का मल्टीप्लाई कर देते तो कितना हो जाता है, पंद्रह हो जाता है। तो देखिए तो क्या हो गया यहाँ पर, अब अगर हम पंद्रह का गुणा छः में करते तो पंद्रह छः का तो नब्बे हो गया और एक जीरो ये आपका ये आ गया। तो ये क्या निकल कर आ गया, हमारा राइट आंसर निकल कर आ गया। ऑप्शन नंबर ए जो होगा बेटा ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगर हम साठ का पंद्रह में मल्टीप्लाई करते हैं तो कितना आ जाता है हमारा, नौ सौ आ जाता है, जो कि क्या आ गया आपका राइट आंसर आ गया। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। आपको बिल्कुल क्वेश्चन अच्छे तरीके से समझ में आ रहे हैं, इसी प्रकार से अगर आपको पढ़ना है तो आप हमारे चैनल navoday tricks gurooji को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। चलिए ये देखिए, इसमें आपसे क्या क्वेश्चन बोला गया है, इसमें क्वेश्चन बोला है कि चौबीस, छत्तीस, चालीस का लघुत्तम समावर्त कितना होगा। तो क्या निकालना है, लघुत्तम समावर्त निकालना है, मतलब हमें सभी संख्या एक साथ लिख लेनी है। चौबीस हो गया, छत्तीस हो गया और चालीस हो गया। हमको इसका लघुत्तम समावर्त निकालना है, तो हम क्या करेंगे, पहले दो से डिवाइड करेंगे, तो ये बारह बार चला गया, फिर ये अठारह बार चला जाएगा और ये बीस बार चला जाएगा। फिर दो से करते हैं तो दो से ये छः बार चला गया, दो से नौ बार चला गया, दो से दस बार। फिर दो से कीजिए, जितनी बार आपका अगर दो से डिवाइड होता है तो आप पहले दो से कीजिए, फिर क्या कीजिएगा तीन से कीजिएगा, फिर चार से अगर होता है तो चार से कीजिए, पाँच से होता है तो पाँच से कीजिए। जैसे आपका डिवाइड हो सके वैसे आपको पहले सबसे छोटी संख्या उसके बाद बढ़ते चलना है। दो से करते हैं तो तीन बार चला गया, फिर ये नौ बार, दो को पाँच से दस से डिवाइड करते हैं तो पाँच बार आ गया, फिर तीन से देते हैं तीन, तीन तरह का नौ, फिर पाँच आ गया, फिर तीन से दे देते हैं तो यहाँ पर कितना आ जाएगा एक और पाँच, फिर पाँच से दे देंगे तो ये सभी एक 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 बन जाएगा। हम, हम इनको क्या करते हैं मल्टीप्लाई कर लेते हैं तो हमारा क्या निकल कर आ जाएगा, राइट आंसर निकल जाकर आ जाएगा। तो देखिए यहाँ पर दो आपको दो बार दिया हुआ है, फिर तीन भी दो बार दिया हुआ है, फिर पाँच कितनी बार दिया है, एक बार दिया है। तो क्या करते हैं हम मल्टीप्लाई कर लेते हैं। तो देखिए दो दूनी कितना हो गया बेटा आपका चार हो गया, चार तिरी बारह हो गया, बारह तिया कितना होता है छत्तीस होता है। अगर छत्तीस का मल्टीप्लाई आप पाँच में कर देते तो कितना आ जाता है, देखिए छः पंजे तीस, आपका कैरी कितना बचा तीन बचा, फिर पाँच तिरी पंद्रह, पंद्रह और तीन कितना हो गया अठारह हो गया। आपको किसी ऑप्शन में हमने क्या किया है, कुछ गलती कर दी है क्या यहाँ पर, देखिए यहाँ पर पंद्रह तिरी पैंतालीस, पैंतालीस तिरी कितना हो जाता है एक सौ पैंतीस, एक सौ पैंतीस दूनी दो सौ सत्तर हो जाता है, दो सौ सत्तर दूनी कितना हो जाता है, यहाँ पर अगर हम देखें तो चार और एक पाँच, सॉरी हमने यहाँ पर शायद कहीं काटने में मिस्टेक कर दी है। तो देखिए हम इसे डबल से निकाल लेते हैं, इसीलिए आपको क्या होना चाहिए, इसको एक ही बार में अच्छे तरीके से काटते आना चाहिए। तो देखिए चौबीस हो गया आपका, छत्तीस हो गया और चालीस हो गया। तो हम दो से इसे क्या करते हैं डिवाइड कर देते हैं। तो ये बारह बार गया, ये अठारह बार गया और ये बीस बार गया। फिर दो से कर लेते हैं तो छः बार, नौ बार और यहाँ पर दस बार जाना था, हमने यहाँ पर मिस्टेक कर दी थी। दो से कितनी बार गया, तीन बार गया, फिर यहाँ पर नौ आ गया आपका, यहाँ पर पाँच आ गया, फिर तीन से कीजिए तीन एकम तीन, तीन तरह का नौ, फिर पाँच आ गया, फिर तीन से कर लेते हैं अगर तो तीन एकम तीन, फिर ये पाँच आ गया, फिर यहाँ पर क्या आ गया पाँच आ गया। देखिए अब हम कर लेते हैं इसका मल्टीप्लाई। हमने यहाँ पर क्या कर दिए थे, दो दो बार ही लिखा था, इसलिए हमारी थोड़ी सी मिस्टेक आ रही थी। अब हम कर लेते हैं। तो देखिए ये आपको पूरी संख्या दी हुई है, दो कितनी बार लिखा हुआ है? तो तीन बार लिखा हुआ तो हमने तीन बार लिख लिया। तीन कितनी बार लिखा है? दो बार लिखा है, फिर पाँच एक बार लिखा। तो हमने क्या कर लिया? सारी ही संख्या लिख ली। अब हम क्या कर देते हैं? इसका मल्टीप्लाई कर देते तो हमसे इसका राइट आंसर आ जाएगा। यहाँ पर देखिए आप, अगर आप करते हैं कि पाँच तिरी पंद्रह होता है, पंद्रह तिरी पैंतालीस होता है, पैंतालीस दूनी नब्बे होता है और दो दूनी चार, मतलब नब्बे का गुणा अगर आप चार में कर देते हैं बेटा तो कितना आ जाता है? तीन सौ साठ आ जाता है। ऑप्शन नंबर किसमें नज़र आ रहा है? तो ऑप्शन नंबर सी में नज़र आ रहा है। तो ऑप्शन नंबर जो सी हो जाएगा आपका क्या आ जाएगा? राइट आंसर आ जाएगा। ये क्या आ गया? आपका राइट आंसर आ गया। देखिए कितने आसान तरीके से हम सारे ही क्वेश्चन कर ले रहे हैं। अब बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की ओर। ये रहा आपकी स्क्रीन पर अगला क्वेश्चन। क्या बोला गया है इसमें शायद आपको दिख नहीं रहा होगा तो मैं आपको बड़ा कर देती हूँ। तो देखिए दिखने लगा आपको क्या दिया गया है कि 148 तथा 185 का लघुत्तम समवर्त कितना होगा। आपको बताना है इसमें कि 148 तथा 185 का लघुत्तम समवर्त कितना होगा। देखिए अब मैं थोड़ा सा इसे छोटा कर देती हूँ ताकि हमको करने में आसानी हो। क्या दिया गया है आपको? 148 और 185 का लघुत्तम समवर्त निकालना है। तो दो से अगर हम डिवाइड करते हैं तो सात बार गया, चार बार गया, एक सौ पिचासी आपका ऐसे ही लिखा रहेगा। फिर दो से देते हैं तो दो दो, दो तिया छः होता है, फिर यहाँ पर सात हो गया, फिर एक सौ पिचासी ऐसे ही लिख लेते हैं। फिर सैंतीस से चला जाएगा क्या बेटा ये डायरेक्ट? आपको अगर बड़ी संख्या नहीं काटते आती है तो बड़ी संख्या भी आपको काटती आनी चाहिए। तो देखिए सैंतीस से अगर देते हैं हम तो सैंतीस एकम सैंतीस हो गया, सैंतीस पंजे कितना होता है? एक सौ पिचासी होता है। फिर पाँच से दे देंगे तो ये एक बार चला गया। देखिए सैंतीस का पहाड़ा अगर हम पाँच बार मल्टीप्लाई करते हैं तो एक सौ पिचासी आ जाएगा। यहाँ पर सात का पहाड़ा जो है आप कितनी बार लेंगे? पाँच बार लेंगे तो कितना हो गया? सता पना पैंतीस, पाँच आया आपका, कैरी कितना आ गया? तीन। यहाँ पर पंद्रह और तीन कितना हो गया? अठारह। मतलब हमारा जो अब सैंतीस है, सैंतीस का मल्टीप्लाई अपन पाँच में कर देते तो कितना आ जाता है? एक सौ पिचासी आ जाता है, मतलब पाँच बार में पूरा डिविजिबल है। तो ये क्या हो गया? निकल कर आ गया। अब हम इनका क्या कर लेते हैं? मल्टीप्लाई कर लेते हैं सभी संख्या का, तो क्या निकल कर आ जाएगा? हमारा राइट आंसर निकल कर आ जाएगा। तो देखिए मैं आपको यहाँ पर मल्टीप्लाई कर कर बताती हूँ। दो कितनी बार लिखा हुआ बेटा आपका? दो बार लिखा हुआ है। फिर कितना लिखा है? सैंतीस लिखा है। फिर कितना लिखा है? पाँच लिखा है। ठीक है, ये लिख लिया हमने। अगर हम कितना करते हैं, दो का गुणा दो में करते हैं चार हो गए, चार का गुणा अगर किसमें पाँच में कर देते हैं तो बीस हो जाता है। बीस और सैंतीस का मल्टीप्लाई कर लीजिए, आपका राइट आंसर आ जाए। देखिए पीछे से तो एक जीरो हो गए, आप जीरो के साथ मल्टीप्लाई बिल्कुल भी ना कीजिए। अगर दो जीरो रहे तो आप पीछे से दो जीरो लगा दिया करिए और आगे वाली संख्या का गुणा कर लीजिए। देखिए दो का गुणा अगर सात में करते हैं तो सात दूनी चौदह हो गया, बचा एक। यहाँ पर दो का गुणा तीन में कर लेंगे छः हो गया और कितना आ जाएगा? सात आ जाएगा। मतलब सात सौ चालीस क्या निकल कर आ गया आपका लघुत्तम समावर्तक निकल कर आ गया। ऑप्शन नंबर जो बी हो जाएगा ये आपका क्या हो जाएगा?
राइट आंसर हो जाएगा। 740 हमारा क्या निकल कर आ गया, राइट आंसर निकल कर आ गया। बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की ओर। देखिए ये रहा आपकी स्क्रीन पर अगला क्वेश्चन। इसमें क्या बोला गया है कि एक बटे तीन, दो बटे नौ, पाँच बटे छः, सात बटे सत्ताईस का लघुत्तम समावर्त कितना होगा। देखिए बिल्कुल ये कैसा क्वेश्चन है, इसके जो सारे क्वेश्चन हैं हमने आपको क्या करे हैं पार्ट वन में आपको करवा दिए हैं। इसी प्रकार से हम इसे भी कर लेते हैं। तो क्या दिया हुआ है इसमें, एक बटे तीन, दो बटे नौ और दिया है पाँच बटे छः और यहाँ पर सात बटे सत्ताईस दिया है। तो देखिए मैंने आपको बताई थी अगर ऐसी संख्या दे दी जाए और आपको बोल दिया जाए कि लघुत्तम समावर्त निकालना है तो आपको क्या करना पड़ता है, ऊपर वाली संख्या का लघुत्तम समावर्तक और नीचे वाली संख्या का क्या निकाल लेंगे, महत्तम समावर्त निकाल लेंगे। तो देखिए अगर हम ऊपर वाली संख्या का लघुत्तम समावर्त निकालते हैं तो क्या निकलेगा इसमें, तो देखिए निकाल कर मैं आपको बता देती हूँ। दो से डिवाइड करते हैं तो दो एकम दो, यहाँ पर पाँच आ गया, ये दो बार चला गया। फिर दो से डिवाइड कर देंगे तो दो पाँच यहाँ पर एक आ जाएगा। फिर क्या करेंगे, पाँच से डिविजुअल कर देंगे तो ये एक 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 सारे ही एक बन जाएंगे। देखिए पाँच दूनी दस, दस दूनी बीस, मतलब ऊपर की जो संख्या आ गई हमारा एलसीएम निकल कर कितना आया, बीस निकल कर आया। अब हम क्या करेंगे, नीचे वाली संख्या का HCF निकाल लेते हैं। तो देखिए HCF निकालने के लिए हम क्या करते हैं, सभी संख्या को अलग अलग कर लेते हैं। तो यहाँ पर सभी संख्या को अलग अलग कर लिया हमने, ये अलग अलग कर दिया। अब क्या निकाल लेते हैं हम, इनका HCF. तो देखिए तीन से तो एक बार चला गया, फिर तीन से गया तीन बार, फिर तीन से एक बार। यहाँ पर क्या करते हैं, तीन से आपका दो बार चला गया, दो से एक बार, फिर यहाँ से भी तीन नाम सत्ताईस, फिर तीन से करते हैं तीन बार, फिर तीन से करते हैं तो एक बार। तो देखिए यहाँ पर भी तीन है, यहाँ पर भी तीन है, यहाँ पर भी तीन है और यहाँ पर भी तीन है, मतलब एक ही बार तीन हमारा आया। आपको यहाँ नीचे कुछ भी आ जाए कोई मतलब नहीं, एक बार आया ना हमारा यहाँ पर तो हम एक ही बार लिखेंगे। तो हम क्या कर लेंगे, HCF जो निकल कर आ जाएगा हमारा तीन निकल कर आ जाएगा, बीस बटे तीन आपका क्या आ गया, राइट आंसर निकल कर आ गया। तो ये क्या हो गया बेटा, आपका राइट आंसर हो गया। ऑप्शन नंबर जो सी हो जाएगा ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। ये रहा आपकी स्क्रीन पर अगला क्वेश्चन। इसमें क्या बोला गया है आपको, ये भी देखिए, इस वाला जो क्वेश्चन है हमने पार्ट वन में इस टाइप का कर लिया है। अब हम देखते हैं इसमें एक दशमलव जीरो आठ, जीरो दशमलव तीन छः तथा जीरो दशमलव नौ का लघुत्तम समावर्त निकालना है। तो मैंने इसके लिए आपको क्या बताई थी, पहले तो हम संख्या लिख लेते क्या क्या दी हुई है, एक दशमलव जीरो आठ दी हुई है, फिर जीरो दशमलव तीन छः दी हुई है और जीरो दशमलव नौ दी हुई है। तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ता है, पीछे से जितने अंक के बाद आपको दशमलव लगा है उतने क्या लगाते हुए हम नीचे जीरो लगा देते हैं। क्या लगा देते हैं? तो जीरो लगा देते हैं। तो देखिए यहाँ पर तो उससे क्या हो जाता है, हमारा दशमलव हट जाता है। पीछे से दो अंक के बाद क्या लगाते हैं, एक के बाद दो जीरो लगा देते हैं, ये दो जीरो। अगर ये देखिए जीरो है यहाँ पर तो जीरो की तो कोई वैल्यू नहीं होती, यहाँ पर आपको पॉइंट दिया हो। तो देखिए पॉइंट कितने अंकों के बाद लगा हुआ है आपका, तो पीछे से दो अंकों के बाद लगा हो तो हम क्या कर लेंगे, नीचे दो जीरो लगा लेंगे। अब देखिए यहाँ पर, यहाँ पर नौ आपका आ गया, पीछे से कितने अंकों के बाद आपका पॉइंट लगा है, तो आप बोलेंगे बेटा एक के बाद लगाए, तो हम क्या कर लेंगे, नीचे एक जीरो लगा देंगे। ठीक है, एक के बाद जितनी संख्या दी रहे आपको पीछे से, जैसे एक के बाद दिया रही है दशमलव तो हम एक लगाते हैं, अगर आपको तीन के बाद दिया रहता तो हम कितने जीरो लगा लेते हैं, नीचे तीन जीरो लगा लेते हैं। अब इसमें बोला है आपको कि लघुत्तम समावर्तक निकालना है, तो अब हम क्या करेंगे, इसमें ऊपर वाली संख्या का लघुत्तम समावर्त निकाल देंगे और नीचे वाली संख्या का क्या निकल जाएगा बेटा, हमारा महत्तम समावर्त निकल। देखिए लघुत्तम समावर्त अगर हम निकालते हैं तो किसका किसका निकालना है, 108 का, आपको 36 का और 9 का निकालना है। तो हम फटाक देने से निकाल लेते हैं। तो देखिए सबसे पहले काय से दो से डिवाइड कर देते हैं, दो से पाँच बार गया, दो से चार बार गया, ये कितनी बार चला जाएगा, अठारह बार चला जाएगा, नौ ऐसा। फिर दो से दो बार ये सात बार, दो से नौ बार, फिर ये भी नौ बार, फिर तीन से कर दीजिए, तीन नाम सत्ताईस हो गया, तीन तरह का नौ, तीन तरह का नौ, फिर तीन से कर दीजिए तीन एक एक हो जाएगा, फिर एक से कर देते हैं एक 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 हो गया। तो देखिए हम इन सब का क्या कर लेते हैं, मल्टीप्लाई कर लेते हैं, तो हमारा क्या निकल कर आ जाएगा, लघुत्तम समावर्त तीन तरह का नौ, नौ तीन सत्ताईस, सत्ताईस दूनी चौवन और चौवन दूनी कितना हो जाता है बेटा, एक सौ आठ हो जाता है। तो ये कितना निकल कर आ गया हमारा ऊपर का LCM, ये क्या निकल कर आ गया आपका LCM, LCM कितना निकल कर आ गया एक सौ आठ। आप क्या निकलते हैं, HCF निकाल लेते हैं। तो HCF निकालने के लिए क्या करना पड़ता है आपको, अलग अलग निकालना पड़ता है। तो देखिए दस से डिवाइड करते हैं तो दस बार चला गया, फिर क्या आ गया, एक आ गया। फिर यहाँ पर भी आपका हंड्रेड है और यहाँ पर कितना है, दस है। तो देखिए दस से करते हैं तो ये एक बार चला गया, इसको करते हैं तो दस से ये दस बार गया पहले, फिर दस से एक बार। देखिए यहाँ पर एक ही बार है और यहाँ पर दो दो बार है, तो हम क्या करेंगे, एक ही बार है तो एक ही बार इसको कॉमन ले लेंगे। तो क्या आ जाएगा हमारा यहाँ पर निकल कर दस आ जाएगा। तो दस क्या आ गया आपका HCF आ गया। मैंने आपसे बोली थी ऊपर वाली संख्या का LCM लेना है और नीचे वाली संख्या का HCF. तो देखिए नीचे वाली संख्या हमारी कितनी आ गई, दस आ गई। अब इसे हम सब मिटा देते हैं, आपको समझ में तो आ ही गया होगा। अब अगर आपको ऐसा ऑप्शन में दिया रहता तो आप ये वाला जो आंसर है वो टिक कर देते। अभी हमने इस वक्त में क्या करें, दशमलव हटाने के लिए नीचे जीरो लगाए। अब हमें क्या करना है, दशमलव लगाने के लिए इस जीरो को नीचे से हटाना पड़ेगा। तो देखिए यहाँ पर क्या कर देते हैं, पीछे से हम क्या करते हैं, एक अंक के बाद दशमलव लगा देते हैं। आपको बताई ना मैंने कि अगर दो के बाद दशमलव तो नीचे दो आ जाते हैं। देखिए पर हमारा तो यहाँ पर एक था तो हमें दशमलव लगाना था, तो एक संख्या के बाद क्या लग जाएगा, हमारा दशमलव लग जाएगा। ये क्या निकल कर आ गया बेटा, आपका राइट आंसर निकल कर आ गया। ऐसा किस ऑप्शन में आपको नज़र आ रहा है, तो देखिए ऑप्शन नंबर जो सी है इसमें नज़र आ रहा है, तो ऑप्शन नंबर जो सी होगा आपका राइट आंसर हो जाएगा। जो आंसर है बेटा ये आपको बिल्कुल भी ध्यान से देख कर लगाना है। देखिए यहाँ पर भी वैसे ही दिया गया था और यहाँ पर भी वैसे ही दिया गया था, पर इसमें क्या दिया था एक दशमलव जीरो आठ और यहाँ पर क्या दिया था एक दस दशमलव आठ। बस यही ध्यान देने वाली बात होती है। अगर आप जल्दी जल्दी में यह आंसर लगा देते हैं तो फटाक देने से क्या होता, आपका मार्क्स कट जाता है। यही आपको ध्यान रखना है। तो चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। ये रहा आपकी स्क्रीन पर अगला क्वेश्चन। ये वाला जो टाइप है इसको भी मैंने आपको पार्ट वन में करवा चुकी हूँ। तो देखिए यहाँ पर क्या लिखा हुआ आपको कि दो संख्याओं का महत्तम समावर्तक ग्यारह तथा लघुत्तम समावर्तक सतहत्तर सौ है। यदि इनमें से एक संख्या दो सौ पिचहत्तर है तो दूसरी संख्या आपको ज्ञात करनी है। तो देखिए इसका मैंने जो आपको फॉर्मूला बताई थी वहाँ क्या बताई थी बेटा, तो पहली संख्या इंटू दूसरी संख्या, ये आपको फार्मूला याद होना चाहिए। ये LCM HCF का बहुत ही एक इम्पोर्टेंट फार्मूला है। तो देखिए क्या होता है, पहली संख्या इंटू दूसरी संख्या, यहाँ पर आपको दिया रहता है महत्तम समावर्त इंटू में आपको क्या दिया रहता है, लघुत्तम समावर्त दिया रहता है, ऐसा दिया रहता है। अब देखिए इसमें जिस जिसका मान आपको दिया हुआ उस वाली संख्या के नीचे आप क्या कर सकते हैं, वैल्यू पुट कर सकते हैं। तो देखिए महत्तम समावर्त कितना दिया हुआ बेटा आपको यहाँ पर, तो महत्तम समावर्त के नीचे हम कितना लिख लेंगे, ग्यारह लिख लेंगे, क्योंकि हमें महत्तम समावर्त ग्यारह दिया हुआ है। और लघुत्तम समावर्त देखिए यहाँ पर कितना दिया हुआ है आपको, सतहत्तर सौ दिया है। तो हम क्या करेंगे, मल्टीप्लाई में सतहत्तर सौ लिख लेंगे, क्योंकि यहाँ पर मल्टीप्लाई लगा था। अब देखिए अगर आपको बोल रहा है एक संख्या, तो एक संख्या मतलब पहली संख्या, पहली संख्या आपको कितनी दी हुई है, दो सौ पिचहत्तर दी हुई है। तो दूसरी संख्या आपको ज्ञात करना, तो दूसरी संख्या क्या हम एक्स को मान सकते हैं? हाँ मैडम बिल्कुल मान सकते हैं। अब हमको क्या करना है, एक्स का मान निकालना है, तो हम क्या करेंगे, इसको उसके बटे में ले जाएंगे। यहाँ पर आपका बराबर लगा। देखिए x का मान निकालने के लिए हम कर, क्या करेंगे, ग्यारह हो गया हमारा, यहाँ पर कितना हो गया सतहत्तर सौ हो गया, और इसको हम क्या करेंगे बटे में ले आएंगे। तो यहाँ पर बटे में ले आए हमने। अब देखिए ग्यारह से अगर हम दो सौ पिचहत्तर का काटते ग्यारह दूनी वापिस हो गया, यहाँ पर आपका पाँच बच जाएगा, तो ग्यारह पाँच कितना बच गया, पचपन बच गया। फिर क्या करते हैं हम, अगर आपको पच्चीस से काटते नहीं आता है तो आप पाँच से भी काट सकते हैं। तो देखिए पच्चम पच्चीस हो गया, पाँच से एक बार गया आपका, फिर दो बचा, पच्चम पच्चीस, फिर दो बचा, पाँच चौकू बीस, फिर ही आ गया। फिर पाँच से काट दीजिए आप, पाँच तिरी पंद्रह होता है, फिर जीरो हो गया, क्योंकि चार में डायरेक्ट पाँच का भाग नहीं जाता, इसलिए भाग नाश्ते की शून्य हो गई। अब आपका चला जाएगा पना अठा चालीस, तो कितनी बार टोटल भाग चला गया हमारा, तीन सौ आठ बार चला गया बेटा। तो तीन सौ आठ आपका क्या निकल कर आ गई, एक्स निकल कर आ गई। एक्स का मान हमारा कितना निकला, 308। तो दूसरी संख्या जो हमारी निकल कर आ गई वो कितनी निकल कर आ गई, 308 निकल कर आ गई, जो कि आपका राइट आंसर होगा। ऑप्शन नंबर डी बेटा आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आप बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की ओर। ये रहा आपकी स्क्रीन पर अगला क्वेश्चन। देखिए इसमें भी वैसा की वैसा जैसा जस्ट हमने पीछे क्वेश्चन किया। इसमें क्या दिया हुआ है कि 12 के दो गुणजों का लघुत्तम समावर्तक 1056 है, यदि इनमें से एक संख्या 132 हो तो दूसरी संख्या आपको बतानी है, बस वही करना है आपको। क्या दिया था हमको, पहली संख्या यहाँ पर, फिर क्या दे दिया था इंटू में दूसरी संख्या दे दी थी, फिर क्या दिया था यहाँ पर बराबर में हमारा ये सूत्र होता है महत्तम समावर्त इंटू में क्या होता है आपका लघुत्तम समावर्त होता है। यह हो गया। आप इसमें देखिए आपको पहली संख्या कितनी दे दी है, 12 दे दी हुई है, सॉरी क्या दिया हुआ है यहाँ पर देखिए 12 के गुणज मतलब हमारा जो महत्तम समावर्त है वो कितना निकल कर आ गया, 12 आ गया। लघुत्तम समावर्त देखें तो हमें कितना दिया हुआ है, 1056 दिया हुआ है। और देखिए एक संख्या इसमें कितनी दी हुई है, 132 दी हुई है। दूसरी संख्या को हम क्या मान लेते हैं, एक्स मान लेते हैं, तो हमने एक्स मान लिया। अब हमें एक्स की वैल्यू निकालना है, तो एक्स की वैल्यू निकालने के लिए हमें इसे उसके बटे में करना पड़ेगा। तो देखिए यहाँ पर कितना हो गया, 1056 हो गया। यहाँ पर आपको कितना बचा, यहाँ पर 132। तो 132 को हम क्या करेंगे, इसके बटे में ले जाएंगे। अब हम क्या करते हैं, फटाफट से इसका मल्टीप्लाई ओ सॉरी काट लेते हैं। तो देखिए 11 से अगर काटते हैं तो 11 एकम 11, 11 दूनी बाईस हो गया। फिर यहाँ पर काटते हैं तो 11 नाम निन्यानवे, बचा कितना आपका 6, तो यहाँ पर 6 हो जाएगा, तो 11 संग छियासठ हो जाएगा। फिर 12 से ये 12 आपका कट गया, तो x का मान निकल कर कितना आ गया बेटा हमारा यहाँ पर, तो छियानवे निकल कर आ गया। तो छियानवे क्या आ गया आपका राइट आंसर आ गया, ऑप्शन नंबर सी आपका राइट हो जाएगा। देखिए कितना सरल तरीका है, अगर ये फॉर्मूला आप याद कर लेते तो इसमें मान रखते हैं और डायरेक्ट क्या निकल जाता है आपका आंसर। इसका जो फार्मूला था पहली संख्या इंटू दूसरी संख्या और बराबर में क्या होता है महत्तम समावर्तक इंटू लघुत्तम समावर्त होता है। बस दूसरी संख्या को एक्स मान लीजिए, बाकी तो आपको सारी वैल्यू दी हुई है। ऑप्शन नंबर जो सी हो जाएगा क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। ये रहा आज का अपना जो था लास्ट क्वेश्चन। क्या बोला गया है इसमें कि दो संख्याएं तीन और चार के अनुपात में तथा इनका लघुत्तम समावर्तक कितना है आपको दिया है चौरासी, तो इसमें बड़ी संख्या कौन सी होगी। देखिए आपको है ना क्या दिया रहता है, यह लघु आपका लघुत्तम समावर्त दिया हुआ है और लघुत्तम समावर्त का मान कितना दिया आपको चौरासी दिया हुआ है। लघुत्तम समावर्त का मतलब क्या होता है बेटा, इन दोनों का गुणा होता है। तो इन दोनों का अगर हम ऐसे मान लेते हैं कि थ्री एक्स इंटू में कितना है चार एक्स बराबर से आपको चौरासी दिया हुआ है। तो देखिए क्या हो जाता है इसमें, अगर चार में हम तीन एक्स में चार एक्स का गुणा करते हैं तो ये कितना हो जाता है आपका चार एक्स का स्क्वायर हो जाता है। सॉरी, यहाँ पर आपको मल्टीप्लाई करना था, है ना। यहाँ पर हम संख्या मान लेते हैं कि तीन एक्स और चार एक्स हो गया तो देखिए यहाँ पर कितना हो जाएगा, बारह एक्स हो जाएगा। बारह एक्स के बराबर आपको कितनी संख्या दी हुई है, चौरासी दी हुई है। एक्स का मान ज्ञात करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, बारह को चौरासी के बटे में ले जाना पड़ेगा। बारह सात कितना हो जाता है बेटा आपका, सात हो जाता है। तो देखिए एक्स का मान हमारा कितना निकल कर आ गया बेटा, तो सात निकल कर आ गया। आपको इसमें क्या बताना है कि इनमें से बड़ी संख्या कौन सी है। तो देखिए इन दोनों में से आपको बड़ी संख्या कौन सी दिख रही है, तो चार दिख रही है। हमने x का मान क्या निकल कर आया हमारा, सात निकल कर आया। अगर हम चार और सात का मल्टीप्लाई कर देते तो ये कितना निकल कर आ गया, अट्ठाईस निकल कर आ गया, जो कि आपका राइट आंसर निकल कर आ गया। ऑप्शन नंबर जो सी हो जाएगा ये आपका राइट आंसर समझ में, सॉरी राइट आंसर आ जाएगा। तो आपको यह वीडियो कैसा लगा बेटा आप मुझे कमेंट कर कर ज़रूर बताएं, और आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो हमारे वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल navodaya tricks gurooji को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। और अगर आप आपकी जो प्रिपरेशन है 2023 की नवोदय इंट्रेंस एग्ज़ाम में अगर आप सिलेक्शन लेना चाहते हैं तो आप हमारे यूट्यूब चैनल के साथ बने रहिएगा, ठीक है। और इस वीडियो को अपने ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों में शेयर कीजिएगा ताकि उनका भी आपके साथ नवोदय इंट्रेंस एग्ज़ाम 2023 में सिलेक्शन हो सके। तो चलिए मिलते हैं हम ऐसे ही एक अगले टॉपिक के साथ नेक्स्ट वीडियो में।